अग्निपथ के विरोध में हरियाणा कांग्रेस 27 जून को धरना देगी। रोहतक और करनाल में जहाँ जिला स्तरीय धरना होगा, जबकि बाकी प्रदेश में हल्का स्तर पर धरना दिया जाएगा। शनिवार को पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अग्निपथ योजना ना तो देश की सुरक्षा और न युवाओं के हित में है, क्योंकि चार साल बाद अग्निवीर बेरोजगार हो जाएँगे। सरकार अभी मात्र एक दशमलव आठ प्रतिशत पूर्व सैनिकों को नौकरी दे सकी है, जबकि अग्निवीर तो 75 प्रतिशत हर साल वापस आएँगे। उन्होंने सरकार से मांग की कि अगर प्रदेश सरकार अग्निवीर के तौर पर भर्ती होने वाले युवाओं को नौकरी देना चाहती है तो पहले हरियाणा में नौकरी दे, इसके बाद चार साल के लिए सेना में ऑन डेपुटेशन भेज दे, बाद में वापस प्रदेश के अंदर ज्वाइन करवा ले। इससे अग्निवीर के तौर पर भर्ती होने वाले युवाओं का भविष्य सुरक्षित हो जाएगा। किसान नेता को अदालत में पेश कर पुलिस ने तीन दिन के रिमांड पर लिया है। वीआईपी लेन में गाड़ियाँ गुजराने पर रात को विवाद हुआ था। किसान आंदोलन के दौरान टोल पर राजू मकड़ौली के नेतृत्व में ही लंबे समय तक धरना दिया गया था। रोहतक के मकड़ौली टोल पर शुक्रवार को आधी रात के समय वीआईपी लेन से गाड़ी निकालने को लेकर विवाद हो गया। आरोप यह है कि किसान नेता राजू मकड़ौली ने पहले तो टोल के सीनियर टीसी अभिषेक पर गोली चला दी। इसके बाद अपने साथियों को बुलाकर टोल कर्मियों के साथ मारपीट की। सदर पुलिस ने आरोपी किसान नेता राजू मकड़ौली को हत्या के प्रयास में आरोप में गिरफ़्तार कर लिया। उसे शनिवार को अदालत में पेश कर तीन दिन के रिमांड पर लिया गया है। बाकी आरोपियों की तलाश की जा रही है। हरियाणा की अफसरशाही का चेहरा दिसंबर 2022 तक पूरी तरह बदल जाएगा। 11 वरिष्ठ आईएएस अफसर जून से दिसंबर तक सेवानिवृत्त होने जा रहे हैं। इनमें से छह से अधिक अफसर मुख्यमंत्री के भरोसेमंद माने जाते हैं। इनकी सेवानिवृत्ति के बाद दूसरी पंक्ति के आईएएस को वित्तायुक्त, गृह, स्वास्थ्य, सिंचाई जैसे अहम विभाग मिलेंगे। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने केंद्रीय कार्मिक मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह से भविष्य में होने वाली आईएएस अफसरों की कमी को पूरा करने का आग्रह किया है। मुख्यमंत्री ने हरियाणा से केंद्र में हुई वरिष्ठ आईएएस की प्रतिनियुक्तियों व हरियाणा में निकट भविष्य में होने वाली सेवानिवृत्तियों के बारे में भी जितेंद्र सिंह को बताया। उन्होंने कहा कि विभागों को कार्य क्षमता व कार्य दक्षता को गतिमान बनाए रखने के लिए वरिष्ठ अफसरों की कमी को पूरा करना ज़रूरी है। जितेंद्र सिंह ने आश्वस्त किया कि हरियाणा में आईएएस की कमी पूरा करेंगे। पंजाब पुलिस गाँव भिरड़ाना में दबिश देकर दो युवकों को गिरफ़्तार कर चुकी है। इन लोगों पर बोलेरो गाड़ी हैंडओवर करवाने का आरोप है। मामले में पुलिस को सीसीटीवी फुटेज भी मिली थी।
जिसमें बुलेरो गाड़ी पंजाब की तरफ़ जाती नज़र आ रही थी और वहीं गाड़ी सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड के बाद देखी गई थी। पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड मामले में फतेहाबाद में कई कड़ियाँ जुड़ चुकी हैं। अब मामले में दिल्ली क्राइम ब्रांच के फोर लेन स्थित एक होटल संचालक को हिरासत में लेने के बाद उसके दो साझेदारों को भी पूछताछ के लिए बुलाया गया। पूछताछ के बाद सभी को छोड़ दिया गया है। बताया जा रहा है कि मामले में पूछताछ के बाद बड़ा खुलासा हुआ है। पूछताछ में फोर लेन स्थित होटल के संचालकों ने बताया कि 29 मई की रात को करीब 12 बजे ऑल्टो कार में चार लोग होटल में आए थे। बादली निवासी सुमित ने आधार कार्ड देकर कमरा बुक कराया था। चारों युवकों ने देर रात शराब पी थी और अगले दिन दोपहर को होटल छोड़कर चले गए थे और उन्होंने बिल भी चुकता किया था। पंजाब चुनावों से उत्साहित आपने भी चेयरमैन पद पर अपने प्रत्याशी उतारे थे। इस दल के पास यहाँ इस दल के पास यहाँ खोने के लिए तो भले ही कुछ नहीं था, मगर स्थानीय चुनाव में जीत की जितनी उम्मीदें आपके दिग्गज नेताओं ने लगाई थी, अपेक्षाकृत वो पूरी होती नहीं दिखी। हरियाणा में पहले कृषि कानूनों के खिलाफ किसान आंदोलन हुआ और हाल ही में केंद्र की अग्निपथ योजना का विरोध भी हुआ, मगर निकाय चुनाव के नतीजे आने के बाद भाजपा जजपा उत्साहित है। इस चुनाव में जीत के लिए भाजपा ने ट्रिपल इंजन का जो फॉर्मूला अपनाया, वो काफ़ी हद तक काम कर गया। भाजपा अधिकतर सीटों पर मतदाताओं को यह समझाने में कामयाब रही कि यदि केंद्र से लेकर राज्य और वार्ड तक एक ही सरकार के इंजन होंगे तो निसंदेह संबंधित इलाकों में पटरी पर विकास की रफ्तार तेज ही रहेगी। सहकारिता मंत्री बनवारी लाल के गृह क्षेत्र बावल में आज़ाद उम्मीदवार जीत गए। स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता ने अपने ज़िले की कालका नगर परिषद, राज्य मंत्री संदीप सिंह पिहोवा नगर पालिका और राज्य मंत्री कमलेश ढांडा अपने ज़िले की तीनों सीटें गठबंधन की झोली में डालने में कामयाब रहे। हरियाणा के 46 शहरी निकायों में से 25 पर भाजपा जजपा गठबंधन ने जीत हासिल की है। 19 जगह निर्दलीय ने बाजी मारी। चेयरमैन पद के लिए सीधा चुनाव हुआ। 25 निकायों में से 22 के चेयरमैन भाजपा और तीन जजपा के होंगे। 19 नगर परिषद पालिकाओं को निर्दलीय चेयरमैन चलाएँगे। आप और इनेलो का भी एक एक चेयरमैन जीता है। पहली बार निकाय चुनाव लड़ रही आप अपना खाता खोलने में सफल रही। कांग्रेस ने यह चुनाव पार्टी चिन्ह पर नहीं लड़ा। उसके समर्थित कुछ आज़ाद उम्मीदवार जीते हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल के गृह ज़िले में भाजपा तीन निकाय में हार गई। उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला अपने गृह विधानसभा क्षेत्र उचाना की नगर पालिका में गठबंधन प्रत्याशी को नहीं जिता पाए। पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली के गृह ज़िले, पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली के गृह ज़िले फतेहाबाद में गठबंधन का एक ही उम्मीदवार जीत पाया। मंत्री के विधानसभा क्षेत्र टोहाना के अलावा रतिया और भूना में भी आज़ाद उम्मीदवार जीते।